बढ़ते हैं आगे वक्फ वोर्ड संशोधन बिल को लेकर सियासी संग्राम ठमने का नाम नहीं ले रहा है और केंद्री मंत्री और बेगू सराय से सांसत गिरिराज सिंग ने इस मुद्धे को लेकर राहूल को खेरा गिरिराज सिंग ने राहूल गांधी पर तीखा हमला बोला उन्होंने आरोप लगाया कि राहूल गांधी और कॉंग्रेस देश में गिरियुद्ध कराना चाहते हैं गिरियराज सिंग वक्फ बोर्ट को लेकर राहूल गांधी पर निशाना साथ रहे थे उन्होंने कहा कि ग्रह युद्ध करवाने के लिए राहूल नए नए टूल किट बना रहे हैं वाप बोर्ड के नाम पर ये भारत में राहूल गांधी गिरह जुद्ध करवाना चाहते है और गिरह जुद्ध करवाने के लिए नए नए टूल किट बना रहे है वारानसी से गिरिराज सिंग वाप बोर्ड को लेकर विपक्ष पर जबरदस्थ हमलावर दिखे इतना ही नहीं गिरिराज सिंग ने वाप बोर्ड को जमीन कबजा करने वाला भू माफिया तक बता दिया वहीं योगी के बटोगे तो कटोगे के नारे पर भी गिरिराज सिंग ने प्रतिक्रिया दी और अयोध्या अंदूरन का जिक्र करते हुए अखिलेश यादव पर भी निशारा साथा